सो, इससे पहले वाली वीडियो में आप लोगों ने देखा था कि लोकल SPAN Configuration क्या होता है, और उससे पहले भी मैंने एक पार्ट बनाया और उसमें आपने देखा कि कैसे हमारा SPAN मिरर और मॉनिटर कैसे काम करता है। ऑलरेडी पूरा एक्सप्लेन मैं कर चुका हूँ, दोनों वीडियो आपने नहीं देखा तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, देख लेना। अभी आप RSPAN configuration के बारे में कंप्लीट कॉन्फ़िगरेशन देखने वाले हैं लाइव डिवाइसेस पर, और यहाँ पे जो RSPAN है ये कैसे हम दो स्विचेज के बीच में कॉन्फ़िगर करते हैं, step by step मैं मॉनिटर करके दिखा रहा हूँ। सिंपल सी बात है कि यहाँ पर जो भी हमारा पैकेट सोर्स से सेंड किया जाता है इनबाउंड आउटबाउंड ट्रैफिक के लिए, तो उसकी एक कॉपी हम लोग किसी भी कैप्चर टू कैप्चर डिवाइस यानी कि बोल सकते हैं मॉनिटरिंग डिवाइस पर रिसीव करते हैं। इससे हम इजीली अपने नेटवर्क को मॉनिटर कर सकते हैं, यूजर को मॉनिटर कर सकते हैं और जो भी हमारा ट्रैफिक है उसको मैनेज कर सकते हैं। और इजीली हमें पता चलता रहेगा जो नेटवर्क एडमिनिस्ट्रेटर के यूजर कौन सी ट्रैफिक को सेंड और रिसीव कर रहा है। ब्रीफ इंट्रोडक्शन मैंने ऑलरेडी दे दिया, और यहाँ पर आपको अगर वीडियो देखना है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में देख लेना, मैंने पूरा दोनों वीडियो बना रखा है, SPAN and then local SPAN. अब हमारा यहाँ पे आता है कि रिमोट SPAN एंड then इसके बाद हम लोग कॉन्फ़िगर करेंगे ई आर SPAN. ओके, तो इस वीडियो में RSPAN के लिए मैंने एक टोपोलॉजी क्रिएट कर रखा है जो कि यहाँ पे आप देख सकते हो। यहाँ पर ये पूरी टोपोलॉजी का मैं फिर से बता रहा हूँ, ये पूरा का पूरा एक लाइव नेटवर्क है और ये सारी चीज़ें, तो मुझे यहाँ पर आ, कोई भी ऐसा सारी डिवाइस को ऑन करने की ज़रूरत नहीं है। आप सिंपल दो स्विच ले लेंगे, है ना, दो स्विच लेकर उसमें आप दो, एक स्विच की तरफ दो पीसी कनेक्ट कर दो, एक स्विच की तरफ एक कोई पीसी कनेक्ट कर दो, सिंपल आपका हो जाएगा। तो मैं यहाँ पे अपने नेटवर्क के लिए ये एक स्विच ऑन कर लेता हूँ, ये भी हमारा स्विच है, ऑन कर लिया मैंने, और इधर इस पीसी को और इस पीसी को मैंने ऑन कर लिया। एंड then इधर हमारा ये एनालाइजर है, या बोल सकते हैं कि ये हमारा मॉनिटरिंग पीसी है। ओके, ये वायरशार्क मॉनिटरिंग टूल इस पे इंस्टॉल होगा। ऐसे करके आप कैप्चर स्टार्ट कर सकते हैं। तो सिंपल सबसे पहले मैं यहाँ पे आ जाता हूँ अपने स्विच वन पर, और सॉरी ये स्विच वन स्विच वन मैंने ओपन करा एंड उसके बाद स्विच टू मैंने ओपन किया। बाकी किसी डिवाइस से कोई मतलब नहीं है, इधर जो भी है ये सब बस ऐसे ही मैंने अपने नेटवर्क में लाइव कर रखा है। तो जो डिवाइसेस यहाँ पे ये ऑन दिख रही हैं, लाइक ये दोनों और इस स्विच के साथ ये दोनों, तो ये आप ऑन रख लेंगे और डायरेक्टली इनका कनेक्शन जो भी होगा इंटरफेस यहाँ पे आप देख ही रहे हो, इसी को मैं कॉन्फ़िगर करने वाला हूँ। तो स्विच वन एंड ये हमारा जो स्विच है ये स्विच टू हो गया। ओके, एंड सिंपल हम लोग इस पीसी पर आ जाते हैं।
ओके, तो कंप्लीट टोपोलॉजी मैं ऑन कर लेता हूँ। सबसे पहले इस पर मेरा जो वायर शार्क चल रहा है उसको मैंने ऑन कर लिया। ये हमारा वायर शार्क है जो कि इस पीसी पर है। तो मैं इसको इधर एडजस्ट कर देता हूँ कहीं पे, इजली आपको समझ में आना चाहिए। एंड मैं इसको थोड़ा सा और ऐसे नैरो कर देता हूँ। तो ये हमारा वायर शार्क कैप्चरिंग टूल मैंने इस पर इंस्टॉल कर दिया और मैं इस पीसी पर आईसीएमपी पैकेट को फिल्टर लगा देता हूँ ताकि इस पर कोई भी आईसीएमपी पैकेट, ये अपना अगर ये यूजर कोई भी किसी को भी आईसीएमपी पैकेट या कुछ भी सेंड करता है तो यहाँ पर रिसीव हो। बाकी जो भी पैकेट ये सेंड करेगा उसकी एक कॉपी यहाँ पे रिसीव होनी चाहिए। ओके, उसके बाद मैं यहाँ पे आ जाता हूँ अपने स्विच वन पर। तो ये हमारा स्विच वन मैं इधर लाइव कर देता हूँ। ओके, ये आप देखना, this is the switch one. And इधर मैं स्विच टू पर आ जाता हूँ, ये हमारा स्विच टू है। इस वाले स्विच का कॉन्फ़िगरेशन मैं यहाँ पे करूँगा। फिर ये यूजर वन का जो पीसी है, ये यूजर वन है और एक और पीसी यहाँ पे है यूजर टू है और एक और पीसी मैंने यहाँ पे लगा रखा है जो कि यूजर ये है। ओके, तो सबसे पहले इस पीसी की जो आईपी है वो देख सकते हो one ninety two one sixty eight hundred dot one zero five. तो ये आईपी मैं असाइन कर देता हूँ। IP one ninety two one sixty eight hundred dot one zero five space subnet mask और इसका जो भी गेटवे है वो मैंने असाइन कर दिया। फॉर एग्जांपल मैं गेटवे वन यूज़ कर रहा हूँ, ऐसा कोई हमारा राउटर लगा हुआ है। सो ये हो गया। शो आईपी से चेक कर लो, कॉन्फ़िगरेशन ओके है। अब आते हैं पीसी टू पर। तो यूजर टू ये वाला पीसी यहाँ पे लिखा हुआ है यूजर टू, तो ये हमारा one ninety two one sixty eight hundred dot one zero one I P है। इसको मैं असाइन कर देता हूँ हंड्रेड डॉट वन जीरो वन। ओके, इस पीसी पर आईपी देने के बाद जो यूजर वन है, यानी कि इधर आपका यूजर वन है और इस पर आईपी हंड्रेड डॉट हंड्रेड है, तो इसको मैं असाइन कर देता हूँ। सो सारे पीसी पर हमारा अप्लाई हो गया आईपी एड्रेस। और अगर मैं यूजर वन यानी कि इस वाले पीसी से इस पीसी का रिप्लाई लेता हूं तो क्या कोई पैकेट यहाँ पे मुझे रिसीव हो रहा है, चेक कर लेते हैं। पिंग स्पेस एंटर, तो आप देख सकते हो यहाँ पर रिप्लाई तो आ रहा है बट कोई पैकेट रिसीव नहीं हो रहा है। ओके, रिप्लाई हमें मिला यहाँ पे बट यहाँ पे कोई पैकेट रिसीव नहीं हुआ। तो अब हम लोग यहाँ पे रिमोट SPAN कॉन्फ़िगर करते हैं इस स्विच पर ताकि वो पैकेट यहाँ पे एक कॉपी आ सके। तो स्विच वन पर आपको आ जाना है और स्विच वन पर सिंपल आपको कॉन्फ़िगर करना है enable conf t, host name मैं असाइन कर देता हूँ, इजी टू रिकॉग्नाइज हो जाएगा यहाँ पे। सॉरी, कॉन्फ़िगरेशन मोड पे हम ऑलरेडी हैं। अब यहाँ पे हमें चेक करना है कि हम ये जो स्विच है ये ई जीरो स्लैश जीरो, एक ये ट्रैफिक आप देख रहे हो ई जीरो स्लैश जीरो और एक ई जीरो स्लैश वन, ये दो हमारे पोर्ट हैं जो कि सोर्स का काम कर रहे हैं। और इससे एक और पोर्ट है यहाँ पे वन स्लैश टू, ये जो पोर्ट है हमारा एक ट्रंक का काम कर रहा है इन दोनों स्विचेज के बीच में। ऑलरेडी अगर हमारी वीडियो सीरीज देखते हैं तो ऑलरेडी आपको पता होगा। एंड हाँ, एक चीज़ मैं भूल गया, आप लोग लाइव सेशन चल रहा है, कोर्सेस स्टार्ट है ccna की ट्रेनिंग्स के, है ना, सर्टिफिकेशन जॉब बेस्ड ट्रेनिंग करना चाहते हैं तो WhatsApp नंबर पर कॉल कर लें, मैसेज कर दें एंड आप अपना सीट बुक कर लें। तो यहाँ पर क्या करना है आपको, यूजर वन और टू का ट्रैफिक जो है इस ट्रंक पोर्ट से इस स्विच को जा रहा है और जो डेस्टिनेशन पोर्ट है वो ई वन स्लैश जीरो है। ओके, तो ये हमारा एक डेस्टिनेशन पोर्ट है और ये हमारा ट्रंक पोर्ट हो जाएगा, ये दोनों, और ये दोनों हमारे सोर्स पोर्ट हो जाएंगे। क्लियर? तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे कॉन्फ़िगर करते हैं interface space E one slash two. अभी मैंने वन स्लैश टू को ऐसा क्या कर देना है, ट्रंक पोर्ट इनेबल कर देना है। तो switch port trunk encapsulation dot one Q enter कर देना है। स्विच पोर्ट मोड ट्रंक मैंने इनेबल कर दिया। तो पहले स्विच पर ट्रंक मोड जैसे ही मैंने इनेबल कर दिया, ओके हो गया। एंड मुझे क्या करना है, यहाँ पे वीलैन का डेटाबेस मैं आपको दिखाऊं, सो स्पेस वीलैन एंटर। तो यहाँ पर रिमोट SPAN अभी कॉन्फ़िगर नहीं है, कोई वीलैन नहीं है। तो आपको सिंपल एक वीलैन क्रिएट कर लेना है रिमोट SPAN के लिए। तो मैं यहाँ पे वीलैन लिखता हूँ एंड मैं क्रिएट कर देता हूँ थर्टी, ओके, एंटर कर दिया और मैं यहाँ पे लिख देता हूँ रिमोट SPAN और लिख देना है एंटर। फाइनली आपका रिमोट SPAN यहाँ पे वीलैन के वीलैन रिमोट SPAN में आ गया होगा। सो स्पेस वीलैन मैं एंटर करके दिखाऊं तो यहाँ पे रिमोट SPAN में आपका थर्टी वीलैन एक्टिवेट हो गया। ओके, सेम आपको नेक्स्ट आपके दूसरे स्विच पर आकर यही काम करना है, बट यहाँ पे मैं पहले रिमोट SPAN का भी कॉन्फ़िगरेशन कर देता हूँ, सोर्स और डेस्टिनेशन को डिफाइन कर देता हूँ। कॉन्फ़िगरेशन मोड पे आ जाते हैं। अब मुझे यहाँ पे टाइप करना है monitor session और कोई भी सेशन वन मैंने ले लिया, सोर्स इंटरफेस। तो सोर्स इंटरफेस हमारा क्या हो जाएगा, अगर आप इसको बस सोर्स बनाना चाहते हैं, इसको बनाना चाहते हैं, या जितने भी मल्टीपल सोर्स हो सकते हैं, मल्टीपल डेस्टिनेशन हो सकते हैं, ऑलरेडी मैंने आप लोगों को बता रखा है। तो जीरो स्लैश जीरो मैंने ले लिया एंड यहाँ पे इथरनेट भी लिखना है जीरो स्लैश जीरो और एंटर कर दिया। तो ये जीरो स्लैश जीरो पोर्ट हमारा सोर्स हो गया। एंड इतना ही करने, इतना कर दो आप। इसके अलावा भी यहाँ पे एक और कमांड होती है, बोथ रिसीविंग एंड ट्रांसमिशन दोनों आपको अप्लाई करना है, या बाय डिफ़ॉल्ट एंटर कर देंगे तो भी बोथ अप्लाई हो जाता है। बट अगर आप श्योरिटी के लिए लिखना चाहते हैं तो बोथ लिख के एंटर कर दें, no issue. And then again monitor session one होगा एंड डेस्टिनेशन हमारा जो है वो अप्लाई हो जाएगा रिमोट इस sorry remote VLAN and thirty. Okay, remote VLAN हमारा क्या हो जाएगा थर्टी। अभी डेस्टिनेशन इधर रिमोट वीलैन है और उधर हमारा जो सोर्स है वो रिमोट वीलैन हो जाएगा और डेस्टिनेशन हमारा आईपी एड्रेस हो जाएगा, सॉरी पोर्ट नंबर हो जाएगा। तो चलो आ जाते हैं दूसरे स्विच पर। ऑलरेडी अगर यहाँ पे आप चेक करना चाहते हो show space show space monitor session one enter, तो यहाँ पे आपको पूरी डिटेल्स मिल रहा है। चलो दूसरे वाले पीसी पर आ जा, स्विच पर आ जाते हैं, कॉन्फ़िगरेशन मोड, और यहाँ पे होस्ट एस डब्ल्यू टू एंड अब यहाँ पे मुझे टाइप करना है इंटरफेस। अब देखो एक एक जैसे मैंने इधर कॉन्फ़िगर किया था सेम वही आपको इधर भी कॉन्फ़िगरेशन कर लेना है। तो इंटरफेस हमारा इधर कौन सा है आप देख सकते हो ई जीरो स्लैश थ्री, आप देख सकते हो ना, ये जीरो स्लैश थ्री हमारा ट्रंक का काम कर रहा है। तो E zero slash three enter and switch port trunk encapsulation and dot one Q enter कर देना है। एंड then उसके बाद आपको switch port mode trunk enable कर देना है। ट्रंक इनेबल होना चाहिए तभी एक दूसरे को ये पैकेट सेंड कर पाएंगे। एंड फाइनली एक वीलैन क्रिएट करना है जो कि मैं यहाँ पे कॉन्फ़िगरेशन मोड बाय डिफ़ॉल्ट इधर अगर, अगर आप चेक करोगे तो ये मतलब कि डायनेमिक ट्रंकिंग प्रोटोकॉल और इन सब चीज़ों की वजह से ये ऑटोमेटिक वीलैन ट्रांसफ़र हो गया होगा रिमोट SPAN में। अगर नहीं है तो मैनुअली आप कर सकते हो, नो इशू। चलो कॉन्फ़िगरेशन मोड पे आ जाते हैं। Configuration mode and VLAN, VLAN same होना चाहिए। तो वीलैन हमारा थर्टी मैंने क्रिएट किया था, या वीलैन कितना क्रिएट किया था इधर चेक कर लेते हैं। हाँ थर्टी मैंने क्रिएट किया था। ओके, यहाँ पे लिखा हुआ है। सो वीलैन थर्टी एंटर कर देना है एंड रिमोट SPAN में इसको भी ऐड कर देना है। ओके, फाइनली आप चेक कर सकते हो सो स्पेस वीलैन एंटर, तो यहाँ पे भी थर्टी आपका एक्टिवेट हो गया या वर्क कर रहा है। नेक्स्ट आपको यहाँ पे monitor session इनेबल कर लेना है। तो सिंपल आप टाइप करो monitor session, session आईडी दोनों तरफ सेम होना चाहिए एंड सोर्स, अब यहाँ पे सोर्स हमारा क्या हो जाएगा रिमोट वीलैन और थर्टी हो जाएगा। ओके, अब ये चीज़ हमें यहाँ पे ध्यान देना होगा और यहाँ पे हमारा डिस्कवरी भी ऑन हो गया, वर्क कर रहा है सारी चीज़ें I think. And then monitor space session space one and destination, अब डेस्टिनेशन हमारा क्या हो जाएगा इंटरफेस हो जाएगा। अब डेस्टिनेशन इंटरफेस हमारा वन स्लैश जीरो है, तो मैं यहाँ पे टाइप करूँगा वन स्लैश जीरो एंड बोथ। ओके, या सॉरी यहाँ पे बोथ नहीं, एंटर कर देना है। हाँ, ईथरनेट यहाँ पे टाइप करना था एंड ओके कर देना था। अब हमारा कॉन्फ़िगरेशन ओके हो गया। अब यहाँ से ये ट्रैफिक अगर कोई भी सेंड कर रहा है तो हमें यहाँ पे एक कॉपी मिल रही है। अभी इससे पहले मैंने सेंड किया था तो कोई कॉपी यहाँ पे नहीं आ रहा था, बट ये यूजर वन ने देख सकते हो हंड्रेड डॉट हंड्रेड ने रिप्लाई लिया हंड्रेड वन से इस पीसी से, तो इसका एक पैकेट इस स्विच के ट्रंक पोर्ट से होते हुए इस स्विच के माध्यम से इस डेस्टिनेशन पोर्ट से इस पर्टिकुलर एनालाइजर पीसी पर या स्निफर टूल के पास हमारा एक पैकेट कैप्चर हो रहा है। तो जो भी पैकेट यहाँ पे इनकमिंग आउटगोइंग में आएगा वो सब यहाँ पे कैप्चर होगा। आप देख सकते हो ये हो रहा है। एंड ये, ये जो यूजर टू है अगर ये भी सेंड करता है तो इनकमिंग ट्रैफिक को भी ये मॉनिटर करेगा। ओके, एंटर आप देख सकते हो। ओके, तो पूरी रिक्वेस्ट यहाँ पे मॉनिटरिंग हो रही है। आई थिंक आपको क्लियर हो गया होगा। आप इसको सिस्को पैकेट ट्रेसर या जी एन एस थ्री कहीं पर भी अप्लाई कर सकते हैं। सिंपल आपके पास दो स्विच होना चाहिए, एक स्विच से आप अपने एक, अ, एनालाइजर पीसी या मॉनिटरिंग टूल को इनेबल कर लेंगे, दो पीसी ले लेंगे एंड then सारी लैब ऐसे ही कॉन्फ़िगर कर देंगे। सो, वीडियो पसंद आए तो लाइक करेंगे and full course online live session में क्वेरी क्वेश्चंस के साथ साठ सत्तर अस्सी घंटे की कंप्लीट ट्रेनिंग करना चाहते हैं तो डेफिनेटली ज्वाइन कर सकते हैं व्हाट्सअप नंबर पे मैसेज करके। और अभी सेवेंटी एटी परसेंट का डिस्काउंट है तो कहीं पर भी ये ऑफर आपको नहीं मिलने वाला। सो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.